दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करने से पहले ये जान लेते हैं कि देश और दुनिया में इस समय क्या चल रहा है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि चाइना देश ने अभी एक और फ्रॉड किया है, जिसको लेकर मेरठ शहर में उसकी, उसके लिए एक एफआईआर कर दी गई है। दोस्तों, यहाँ पर मामला ये है कि एक चाइना कंपनी का मोबाइल है जिसको वीवो के नाम से हम लोग जानते हैं, उसने अभी एक फ्रॉड क्या किया है कि जैसा कि आप सभी को पता होगा, दुनिया में कोई भी मोबाइल अगर आप परचेज़ करेंगे तो उसका एक यूनिक imei नंबर होता है, ठीक है, और वो एक किसी एक पर्टिकुलर मोबाइल के लिए यूनिक होता है, यानी कि एक मोबाइल फ़ोन को एक imei नंबर ही अलॉट किया जाएगा। अब उस कंपनी ने क्या किया है कि पुलिस ने अभी एक इन्वेस्टिगेशन में पाया है कि उस वीवो कंपनी ने एक imei नंबर को 13,500 से ज़्यादा मोबाइलों को अलॉट कर रखा है। उस केस में क्या होता है कि फ्रॉड होने के चांसेस होते हैं। अगर कोई मोबाइल फ़ोन चोरी होता है तो उसे आप ट्रेस नहीं कर सकते हैं। अगर किसी देश विरोधी तत्व के हाथ में वो मोबाइल पड़ गया तो वो उससे ऐसे से कारनामे कर सकता है कि पुलिस जितना भी जोर लगा ले उसको पकड़ नहीं पाएगी। तो ये चाइना की कंपनी वीवो के नाम पर ये केस दर्ज किया गया है, जिसको मेरठ में अभी किया गया है। तो ये सब कारनामे हैं चाइना के। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से हाथ जोड़कर एक विनम्र निवेदन है कि जितनी जल्दी हो सके चाइना के प्रोडक्ट को खरीदना बंद करने की कोशिश करिए। आप सभी लोग कोशिश करेंगे तभी चीज़ पॉसिबल होगी। अब शुरू करते हैं आज का Current Affairs. देखो, आज के Current Affairs में हम लोग क्या पढ़ेंगे कि एक विमान है जिसका नाम है RAFEL. तो RAFEL जो है ये भारत को अभी मिलने वाले थे, इसी बीच में कोविड नाइन्टीन आ गया। तो अब ऐसा लग रहा था कि कोविड नाइन्टीन के महामारी के समय पर भारत ने जो ऑर्डर दिया था RAFEL का, वो किस प्रकार से मिल पाएंगे। इधर अगर हम देखें तो नेपाल के साथ में हमारी लड़ाई बढ़ रही है, ठीक है। भारत और चाइना के बीच में भी टेंशन बढ़ रहा है क्योंकि वो, अ, लद्दाख सीमा पर वो चाइना अपनी सेना को बढ़ा रहा है, वहाँ पर भी हमें RAFEL की ज़रूरत पड़ेगी। साथ ही साथ में पाकिस्तान भी कहीं ना कहीं चुप नहीं रह रहा है। तो हर तरीके से हमारा बॉर्डर जो है इस समय असुरक्षित है और इस केस में अगर हमारे पास में RAFEL होता है तो दूसरा देश भले ही डरेगा थोड़ा सा। तो यहाँ पर एक अच्छी खबर हम लोगों के लिए क्या आई है उसको लेकर बना है आज का सबसे पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर क्या बना है कि कोविड नाइन्टीन महामारी के बावजूद भी कौन सा देश भारत को RAFEL विमान देगा, ठीक है। तो जो भी उसने ऑर्डर लिया था आंसर हो जाएगा FRANCE. तो भारत ने हाल ही में FRANCE देश के साथ में एक डील करी थी जिसके तहत FRANCE देश भारत को RAFEL विमान प्रोवाइड करेगा। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो गया है। यहाँ पर दिक्कत ये आ रही थी कि फ्रा-, कोविड नाइन्टीन की महामारी के चलते कोई भी देश तैयार नहीं होता, लेकिन ऐसी सिचुएशन है कि इस सिचुएशन में भी FRANCE जो है भारत की मदद करने को तैयार है।
इसी चीज़ का हाल ही में अनाउंसमेंट किया था भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा, इसका अनाउंसमेंट किया गया था। ठीक है, साथ ही साथ में एक प्रश्न आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि FRANCE की कौन सी कंपनी के द्वारा डसॉल्ट विमान को मैन्युफैक्चर किया जाता है, RAFEL विमान को मैन्युफैक्चर किया जाता है। तो ये जो RAFEL विमान है ये डसॉल्ट एविएशन कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। तो देश का नाम आपको पता चल गया और कंपनी का नाम आपको पता चल गया। और खुश खुशी की बात यह है कि हमको टाइमली ये डसॉल्ट जो RAFEL विमान है ये FRANCE के द्वारा प्रोवाइड कर दिया जाएगा। दोस्तों आज कुछ हटकर एक काम करते हैं, कुछ तूफानी करते हैं। आज के वीडियो पर एक टारगेट करते हैं 4000 लाइक्स का, तो देखते हैं आप मुझे 4000 लाइक्स तक पहुंचाते हैं या नहीं। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर ये बनेगा, क्वेश्चन दोस्तों बनेगा कि हाल ही में किस संगठन ने रियल टाइम इलेक्ट्रिसिटी मार्केट, जिसको आरटीएम के नाम से जानते हैं, लॉन्च किया है। तो ये जो आरटीएम सिस्टम है इसको हाल ही में Indian Energy Exchange ने लॉन्च किया है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ये होता क्या है उसके बारे में आपको बताऊंगा। सबसे पहले आंसर समझो कि जो आरटीएम है, जिसको रियल टाइम इलेक्ट्रिसिटी मार्केट बोल, बोला जाता है, इसको हाल ही में Indian Energy Exchange के द्वारा लॉन्च किया गया है। अब इसका पूरा फंडा मैं आपको समझाऊंगा। सबसे पहले आप इसका फोटो देख लो, Indian Energy Exchange का IEX, ये इसका लोगो है। और देखो बिजली के तार आपको दिख रहे हैं, इसके टावर दिख रहे हैं, जिसका मतलब है कि इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड है ये ऑर्गेनाइजेशन भी। और इसने ही हाल ही में रियल टाइम इलेक्ट्रिसिटी मार्केट, जिसको आरटीएम के नाम से जानते हैं, इस प्लेटफॉर्म को उसने लॉन्च किया है। अब दोस्तों इसको जानते हैं कि इस प्लेटफॉर्म का मतलब क्या है। देखो इसका मतलब क्या है, इसके नाम से ही आपको पता चल जाएगा कि रियल टाइम इलेक्ट्रिसिटी मार्केट, यानी कि रियल टाइम बेसिस पर हम ये पता कर सकते हैं कि किसी राज्य के पास में इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा है या किसी के पास में कम है। इससे फ़ायदा क्या होगा कि मान लीजिए उत्तर प्रदेश ने ज़्यादा बिजली का उत्पादन किया और मध्य प्रदेश को इसकी आवश्यकता है, तो रियल टाइम बेसिस पर वो इस चीज़ को चेक कर पाएगा कि उत्तर प्रदेश में अभी खपत कम चल रही है, तो वहाँ से वो इलेक्ट्रिसिटी को अपने राज्य में परचेज कर सकता है। तो वैसे काफ़ी हद तक अभी तक भी रियल टाइम में पता चल जा रहा था, लेकिन इस सिस्टम के आ जाने से एक्यूरेट तरीके से हम ये पता कर पाएंगे कि इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कहाँ पर ज़्यादा ज़रूरत है, कहाँ पर कम, सो that इसका बैलेंस बनाया जा सके। अभी इसको 1 जून 2020 से सभी जगह इसको प्रभावी कर दिया जाएगा। ठीक है, तो इसमें बड़ी आसानी से इसको खरीदा जा सकता है इलेक्ट्रिसिटी को। क्वेश्चन है कि किस राज्य ने कोविड 19 के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए mission fateh अभियान की शुरुआत करी है। एक बार अच्छे से समझ लेना कि हाल ही में भारत के किस राज्य में कोविड 19 की जागरूकता फैलाने के लिए mission fateh अभियान की शुरुआत करी है। So guys right answer will be the Punjab, option number B सही हो जाएगा। हाल ही में पंजाब सरकार के द्वारा इसका अनाउंसमेंट किया गया है।
अब पंजाब सरकार का ये हम लोग एक फ़ोटो देखेंगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। पंजाब के मुख्यमंत्री का फ़ोटो आपको दिख रहा है, इनका नाम क्या है, ठीक है। कभी-कभी आंसर दे दिया करो, वैसे तो बड़ा आलस आता है आप लोगों को लिखने में, लेकिन जितना ज़्यादा कमेंट में लिखोगे उतना ज़्यादा ही चीज़ें आपको तैयार होगी, याद रख लेना मेरी ये बात, ठीक है। तो लिखने की आदत बनाओ, कमेंट में लिखना अ, सीखो, ऐसा नहीं कि पढ़े पढ़े बस वीडियो देखते जा रहे हैं। तो ये देखो यहाँ पंजाब के मुख्यमंत्री का फोटो आपको दिख रहा होगा, जहाँ पर ही mission fateh नाम से एक अभियान शुरू किया गया है, जिसका उद्देश्य है कि कोविड नाइन्टीन के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जागरूकता फैलाई जा सके। आगे चलते हैं, कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया गया है? तो अटल बिहारी वाजपेयी गलत हो जाएगा, लाल बहादुर शास्त्री गलत है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट है उसका नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर कर दिया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। साथ ही साथ में इसका नाम क्या कर दिया गया है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी इसका नाम कर दिया गया है, और ये 3 जून 2020 से इसको इफेक्टिवली लागू कर दिया जाएगा। इसके बाद में देखो भारत, अ, दुनिया के कई देशों के भारत के जो राजदूत हैं उसको, अ, उनकी पोजीशंस चेंज कर दी गई है, तो उस पर बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे, धीरे-धीरे आपको करवाता रहूँगा। तो क्वेश्चन है कि हाल ही में ब्रिटेन में भारत की अगली नई उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा Gayatri Kumar, option number C सही हो जाएगा कि हाल ही में गायत्री कुमार को ब्रिटेन में भारत की अगली उच्चायुक्त बनाया गया है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। ये गायत्री कुमार का फोटो आप देख सकते हैं, जिनको हाल ही में ब्रिटेन में अगला भारत का उच्चायुक्त बनाया गया है। आगे चलते हैं, हाल ही में किस युवा महिला क्रिकेट खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड से स-, न-, के लिए नामित किया गया है? तो आंसर हो जाएगा दीप्ति शर्मा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। हाल ही में दीप्ति शर्मा को, जो कि भारतीय महिला की एक युवा क्रिकेटर हैं, उनका नाम ही अर्जुन अवार्ड के लिए समा-, अ, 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 नामित किया गया है। यहाँ पर दीप्ति शर्मा का फोटो देख सकते हैं, जिनका नाम हाल ही में अर्जुन अवार्ड के लिए रिकमेंड किया गया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों बनता है कि हाल ही की एक रिपोर्ट के मुताबिक किस कंपनी के वाइस प्रेसिडेंट और सीनियर वा-, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट स्तर के 74 अधिकारी इस वर्ष करोड़पति की लिस्ट में शामिल हो गए हैं? सो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा इन्फोसिस, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। IT की इंडिया की सबसे बड़ी कंपनियों में शामिल एक कंपनी है इन्फोसिस, ठीक है। तो ये IT की जो कंपनी है इसमें लोगों की सैलरी इतनी ज़्यादा है कि इस कंपनी के चौहत्तर, चौहत्तर अधिकारी इस वर्ष करोड़पति की लिस्ट में शामिल हो गए हैं। तो इन्फोसिस इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका लोगो भी आप देख सकते हैं इन्फोसिस। बहुत सारे बंदों लोगों की IT sector में इस कंपनी में जॉब लगती है।
ठीक है, तो इस रिपोर्ट को हाल ही में टाइम्स ऑफ इंडिया के द्वारा जारी किया गया है। और अगर पिछले साल की बात करी जाए तो पिछले साल इसी कंपनी में चौंसठ लोगों को करोड़पति बनाया था और इस बार चौहत्तर लोग इस कंपनी में करोड़पति बन चुके हैं। आगे चलते हैं, ये वाला क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन है कि जैसा कि आप सभी को पता होगा, धीरे-धीरे लॉकडाउन को खोला जा रहा है, लेकिन स्थिति अभी सबसे ज़्यादा सेंसिटिव है। इस समय कोरोना के केस ज़्यादा आ रहे हैं। आप लोग भी अपने घर में सभी से बोलकर रखना कि अब धीरा, आपको ढीला नहीं पड़ना है। इस समय अगर आपने गलती करी तो डेफिनेटली है आपको तो हो गई, आपके किसी फैमिली मेम्बर को हुआ तो समझो पूरा फैमिली गया। सबसे बड़ी दिक्कत यह है। हाल ही में किस राज्य में कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग के लिए सैलून और ब्यूटी पार्लर्स जैसी सेवाओं के लिए आधार कार्ड को अनिवार्य कर दिया गया है? आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। हाल ही में तमिलनाडु के जो नए रूल्स निकले हैं उसके अनुसार अगर किसी आप सैलून में जाते हैं या फिर हेयर कट करवाने जाते हैं तो वहाँ पर आपके लिए आधार कार्ड मैंडेटरी है, बिना उसके आपको वहाँ पर सेवा प्रदान नहीं करी जाएगी। इस वजह से अगर आप तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, बाल कटवाना चाहते हैं तो आप आधार कार्ड लेकर जाएं। लेकिन मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोगों के भी बाल बड़े हो गए होंगे, आप चाहें तो एक ट्रिमर खरीद सकते हैं या फिर एक अच्छा सा कैंची खरीद लीजिए। आपस में ही भाई, <clears throat> छोटे बड़े भाई या फिर पापा से कहकर अपने बाल कटवा लीजिए और उनका भी हेयर कट आप लोग कर दीजिए। हो सकेगा थोड़ा सा अच्छा नहीं कटेगा, लेकिन कम से कम आपकी जान तो सुरक्षित रहेगी। गलती से भी दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वर्ष 2020 में कोशिश करो कि सैलून आपको ना जाना पड़े, घर में ही एक दूसरे का बाल काट लीजिए। यूट्यूब पर बहुत सारा वीडियो पड़ा है, किसी भी एक वीडियो को देखकर आप सीख जाओगे कि किस प्रकार से बाल काटा जाता है। आगे चलते हैं। क्वेश्चन है कि भारतीय उद्योग परिसंघ कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Uday Kotak. Option number A सही हो जाएगा। हाल ही में उदय कोटक को भारतीय उद्योग परिसंघ, जिसको कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के नाम से जानते हैं, उसके नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। उदय कोटक इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर उदय कोटक का फोटो देख सकते हैं, जिनको ही हाल ही में कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री यानी कि CII का अध्यक्ष बनाया गया है। ये किसका स्थान लेंगे? ये स्थान लेंगे किर्लोस्कर सिस्टम के अध्यक्ष एमडी विक्रम किर्लोस्कर का स्थान ये लेंगे। ये वाला क्वेश्चन भी हम लोगों ने करा, करा था जब जिस समय ये बनाए गए थे, बहुत अच्छे से मुझे याद है। तो आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, बाफ्ता अवार्ड का नाम हम लोग बहुत दिनों से सुन रहे हैं।
ये जो बाफ्ता है इसके नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो हाल ही में कृष्णेंदु मजूमदार, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। कृष्णेंदु मजूमदार को बाफ्ता का नया अध्यक्ष बनाया गया है। बाफ्ता का फुल फॉर्म होता है British Academy of Film and Television and Arts, ये इसका फुल फॉर्म हो जाएगा, जिसके जो नए अध्यक्ष हैं कृष्णेंदु मजूमदार को बनाया गया है। यहाँ पर आप इनका फोटो देख सकते हैं जिनको बाफ्ता का नया प्रेसिडेंट बनाया गया है। ऐसा माना जाता है कि ये पहले अश्वेत व्यक्ति होंगे जिन्हें बाफ्ता के तिहत्तर साल के इतिहास में पहली बार अध्यक्ष चुना गया है। ये पिम्पा हैरिस का स्थान लेंगे। हालांकि इसका नाम आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप ये रखें पहला अश्वेत व्यक्ति है जिसको बाफ्ता का नया अध्यक्ष बनाया गया है, नाम है कृष्णेंदु मजूमदार। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद में जल्दी से लिखने की आदत को मैंने आपसे बोला था, जितना ज़्यादा यहाँ पर लिखोगे उतना ज़्यादा ही अच्छी तैयारी होगी। बिल्कुल भी होशियारी मत करना, ऐसा मत सोचना चलो यार मैं लेटे लेटे वीडियो देख रहा हूँ, हाथ नहीं चलाना पड़ रहा है। जितनी तकलीफ़ अपने शरीर को अभी दोगे उतना ही एग्ज़ाम में आपको आराम मिलेगा, और जितना आराम आप अपने शरीर को अभी दोगे उतनी ही तकलीफ़ आपको एग्ज़ाम में उठानी पड़ेगी। तो शुरू करते हैं आज के current affairs का रिवीजन। सबसे पहला क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है कि हाल ही में किस संस्था ने रियल टाइम एक इलेक्ट्रिसिटी मार्केट आरटीएम लॉन्च किया है। आपको समय दूंगा, आंसर लिखो और जल्दी से भेज दो। तो आंसर हो जाएगा भारतीय ऊर्जा विनिमय, ठीक है, Indian Energy Exchange. Mission Fateh किस राज्य में शुरू किया गया है? तो पंजाब इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में है कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया गया है? आंसर लिखकर भेज दीजिए। सारे क्वेश्चन का आंसर एक साथ मत लिखो, एक आंसर लिखो और भेज दो। तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ब्रिटेन में भारत की अगली उच्चायुक्त कौन बनाई गई हैं? बहुत अच्छे से बताया था, गायत्री कुमार इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में था कि किस युवा महिला क्रिकेटर को अर्जुन अवार्ड के लिए सम्मानित नामित किया गया है? कोई शर्मा करके थी, याद आया? दीप्ति शर्मा राइट आंसर हो जाएगा। अभी हाल ही में किस कंपनी के चौहत्तर अधिकारियों को इस वर्ष करोड़पति की लिस्ट में शामिल कर दिया गया है? तो इन्फोसिस इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में है भारत का RAFEL विमान कौन सा देश देगा? भारत को कौन सा देश RAFEL विमान देगा? तो FRANCE इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों आ, आज के वीडियो का टारगेट भी याद रखना। मैंने आपसे बोला था कि आज वीडियो पर किसी भी तरीके से चार हज़ार लाइक्स तक मुझे पहुंचना है। याद रखिएगा दोस्तों, पहली बार आपसे कुछ कह रहा हूं, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो और जितने भी आपके दोस्त हैं सभी के साथ में इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें।